Special coverage news अब सिर्फ खबर।
नमस्कार, स्पेशल कवरेज न्यूज़ की खास मुलाकात के मेहमान हैं भारतीय जनता पार्टी के नवनिर्वाचित राष्ट्रीय उपाध्यक्ष दुष्यंत गौतम जी। दुष्यंत गौतम जी पहले भी भाजपा के कई जिम्मेदार पदों पर रह चुके हैं। अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में भी एससी एसटी मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष रह चुके हैं। 2014 में जब मोदी सरकार बनी तब भी आपको एससी एसटी मोर्चा की कमान मिली थी। BJP ने अब इनको राष्ट्रीय उपाध्यक्ष की जिम्मेदारी सौंपी है। आपको इनसे मिलवाते हैं और पूछते हैं BJP की चुनाव की क्या तैयारी है और आज की राजनीति में कौन-कौन से बड़े सवाल हावी हैं। भाई साहब, पहले तो आपको स्पेशल कवरेज न्यूज़ की तरफ से बहुत-बहुत बधाई।
बहुत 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 धन्यवाद आपका, बहुत बहुत धन्यवाद।
भाजपा ने पहले भी आपको बड़ी-बड़ी जिम्मेदारियां दी, इस बार फिर राष्ट्रीय उपाध्यक्ष नियुक्त किया है, कैसा महसूस कर रहे हैं?
मैं पहले भी कार्यकर्ता था, आज भी कार्यकर्ता हूँ। पद मेरे लिए गौण है, मैं दायित्व समझ के काम करता हूँ और दायित्व में पद ऊपर नीचे नहीं होता, दायित्व दायित्व होता है। हम भारतीय जनता पार्टी के प्रति आस्था और विश्वास के साथ जुड़े हैं। हमारा काम है भारतीय जनता पार्टी की विचारधाराओं को दलित समाज तक पहुंचाना और दलितों की आवाज़ को, जो उनकी परेशानियाँ हैं, तकलीफ़ें हैं, सरकार में पहुंचाना। और उसमें हम पहले भी कामयाब थे और सरकार ने जो ये साढ़े चार साल के अंदर जो काम किए हैं, सबका विकास सबका साथ, और उसमें जो योजनाएँ ली हैं, मैं समझता हूँ जो हमारी विचारधारा है, जो हमारी सोच है, जो हमारे संस्कार है, जो हमारी संस्कृति है, कि हम ये चाहते हैं एक शक्तिशाली भारत का निर्माण होना चाहिए, एक समर्थ भारत का निर्माण होना चाहिए।
जी। जी।
और देश को एक ऐसा प्रधानमंत्री मिला है जो चाय बेचने वाला है, जो गरीबी से निकल के आया है।
जी।
वो गरीबी के तन मन हर भावनाओं को जानता है कि गरीब के मन में क्या पीड़ा होती है।
जी।
इसलिए उन्होंने सबसे पहले पार्लियामेंट में जाते हुए मत्था टेकते हुए कहा था कि मेरी सरकार दलितों गरीबों के लिए समर्पित रहेगी। और आज हमें देखने के लिए मिलता है जब वो सबका विकास, सबके सबके विकास की बात करते हैं, सबके साथ की बात करते हैं, तो एक एक योजना को आप देखेंगे।
जी।
आज से पहले कभी दलित बैंक सोचा करता था बैंक में जाएंगे, कौन जाएगा, अरे ये तो ब्रीफ केस लेके जाने वाले लोग होंगे बैंकों के अंदर। आज हर दलित के घर पर बैंक आ रहा है, उसका अकाउंट खोल रहा है।
जी।
और ऐसी पारदर्शिता जो कि कांग्रेस के शासन के अंदर सब्सिडी के नाम पर जो गरीबों के घर में जाना चाहिए था, सत्तर वर्षों के अंदर देश का इतनी संपदा जब कांग्रेस की मानसिकता ये हो गई कि संपदा पर पहला हक मुसलमानों का है, धर्म में बांटने की बात हो गई, जबकि गरीब को कहते तो सबका मन प्रसन्न होता, गरीब दलित भी होता, गरीब मुसलमान भी होता, गरीब सवर्ण जाति का भी होता।
जी। जी।
लेकिन ऐसा विच्छेद किया गया कि जो योजनाएं दलितों के घर तक पहुंचनी चाहिए थी कि उनके दलालों को खाने का मौका मिला। आज हम डिजिटल इंडिया के माध्यम से सारी सब्सिडी टोटल डायरेक्ट अकाउंटों में प्रधानमंत्री ने जो जनधन योजना बनाई है उसके द्वारा हम उनके अकाउंटों में पहुंचाने का काम कर रहे हैं। आप कल्पना कर सकते हैं कि आज आज़ादी के बाद पाँच करोड़ घरों के अंदर गैस नहीं है। अमीर के घर में गैस जलती है, गरीब के घर में गैस नहीं है। वो बेचारी माँ और बहनें कैसे धुएं के अंदर मर जाती हैं, इलाज नहीं हो पाता, आंखें खराब हो जाती हैं। उनको गैस देने का काम हमने फ्री गैस कनेक्शन देने का काम किया है। जबकि गैस के सिलेंडरों के लिए लाइन लगी होती, चारों तरफ देखो लाइन लगी होती है और बेचारे तड़फते रहते हैं। मेरे समय में मैं जब, जब युवा मोर्चा का मंडल का अध्यक्ष हुआ करता था, गैस के कनेक्शन के लिए हमें एमपीओ के पास भागना पड़ता था, पर्चे लेने के लिए भागना पड़ता था। आप कल्पना कीजिएगा शौचालयों का निर्माण कहाँ हो रहा है? शौचालयों का निर्माण, शौचालयों का निर्माण हो रहा है सरकारी स्कूलों में, जहाँ दलितों के बच्चे पढ़ते हैं। शौचालयों का निर्माण हो रहा है गांव देहात के अंदर, जहाँ दलितों के बच्चे परिवार के परिवार, माँ बहन बेटियाँ लोटा लेकर रात को अंधेरे के अंदर निकलती हैं, जिसको रोकने के कारण वो बीमार भी हो जाती हैं। आप कल्पना कीजिए कि मैंने बीमा करा रखा है अपना, मैंने दो लाख का बीमा कराया है और मैं उसकी किस्त देता हूँ साढ़े छः सात हज़ार रुपये किस्त देता हूँ मैं उसकी बीमा की।
जी।
और हम आज दो लाख का बीमा खाली तीन सौ तीस रुपये के अंदर कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं तीन सौ तीस के अंदर? उस गरीब का बीमा होना चाहिए जिसको बीमे की आवश्यकता है। हमारा एक मूल मंत्र है कि हम देश के हर नागरिक को चिंता मुक्त चाहते हैं। चिंता मुक्त में उसको चिंता किस बात की होती है? चिंता होती है अपने भविष्य के लिए, उसने उसके लिए हमने बीमा योजना चलाई है। उसको चिंता होती है कि मेरी बेटी की शादी हो, कैसे होगी। हमने समृद्धि सुकन्या योजना चलाई है। आज लड़की पैदा होती है, आप हज़ार रुपये महीना दीजिएगा, चौदह साल के अंदर एक लाख अड़सठ हज़ार रुपया आपका होता है, बाकी सरकार मिलाएगी छः लाख कुछ रुपया उसको इक्कीस साल के होते हुए मिल जाएगा। उसकी पढ़ाई भी हो सकती है, उसकी शादी भी हो सकती है।
जी।
हमने बुजुर्गों के लिए यहाँ पेंशन बनाई, अब हम हेल्थ योजना, हेल्थ योजना ला रहे हैं। आज मैंने, मैंने अपना हेल्थ का इंश्योरेंस करा रखा है, तीन लाख का कराया है, मैं सोलह सत्रह हज़ार रुपये देता हूँ हर साल के। देश के प्रधानमंत्री ने कहा कि जब आदमी तो पैसे वाला तो पैसे से करा लेगा, गरीब आदमी कहाँ जाएगा। हम पाँच लाख का, पाँच लाख का बीमा कार्ड देने वाले हैं जिससे गरीब आदमी इलाज करा सकता है।
जी।
देश को क्या दिया है इस कांग्रेस सरकार ने? भुखमरी दी है, खाली डब्बे दिए, खाने के लिए पैसा नहीं है। क्यों हुआ ऐसा? वोट की राजनीति के कारण हुआ है। आज जिस प्रकार से आ, आसाम के घुसपैठियों की बात चल रही है, आसाम के अंदर घुसपैठियों की बात चल रही है, कभी हुआ है कभी ऐसे किसी के घर के अंदर कोई घुसपैठिया घुस जाए तो आप निकालोगे नहीं उसको?
जी।
हमें अपने देश की गरीबी, अपने देश के गरीब लोगों के लिए धन धान्य नहीं प्राप्त हो पा रहा इस सत्तर साल के कुशासन के कारण। और आप आसाम से आए हुए दो ढाई करोड़ लोगों को कह रहे हैं कि नहीं, आसाम में आए हुए बांग्लादेशियों को कह रहे हैं।
हम कब मना कर रहे हैं किसी को?
एनआरसी को तो लेकर पूरा विपक्ष भाजपा पर हमलावर बना हुआ है। ममता बनर्जी कह रही हैं गृह युद्ध हो जाएगा।
देखिए, एनआरसी के बारे में ये इनको लगता है कि अभी देश का नागरिक बिल्कुल अनपढ़ गंवार है और वो कुछ समझता नहीं है। एनआरसी का निर्माण उन्नीस में हुआ, जब राजीव गांधी जी देश के प्रधानमंत्री के असम के युवा उन्हें आंदोलन किया था। आंदोलन के बाद में उन्होंने कहा था कि हम इनको निकालेंगे। तब से चलता हुआ इनकी हिम्मत नहीं हुई करने की।
जी।
हमारा नहीं है, हमने रिकॉर्ड निकाला है, 40 लाख लोग आज आसाम के अंदर बांग्लादेशी घुसपैठी हैं। और उसके बाद भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार कटिबद्ध है कि हम उसके अंदर देखेंगे, उनको ऑप्शन खुली हुई है, आप प्रूफ दीजिएगा, कोई मना कोई कर रहा है कि इसको आप अपने बाप दादों का बुजुर्गों को प्रूफ दिया। लेकिन कांग्रेस को क्योंकि राजनीति करनी है, ममता बनर्जी को राजनीति करनी है, उसको मुस्लिमों को तुष्टिकरण करना है, इसलिए वो कहते हैं नहीं वो तो राजस्थान वालों से ही पूछ रहे उससे नहीं, हम किसी से भी नहीं पूछ रहे, हम पूछ रहे हैं जो देश के बाहर से आए हैं वो वो हमारे लिए घुसपैठी हैं और हम उनको किसी भी प्रकार बर्दाश्त नहीं करेंगे। और सबसे बड़ी बात है, अगर एक करोड़ लोग भी बाहर से विदेश से आए हैं, बाहर की कंट्री से आए हैं, बांग्लादेश से आए हैं, तो एक करोड़ लोगों को जो रोजगार मिला हुआ है वो पचास लाख लोग मुसलमानों का रोजगार छीन रहे हैं। वो पचास परसेंट मुसलमानों का रोजगार छीन रहे हैं, पचास परसेंट अन्य लोगों का रोजगार छीन रहे हैं। वो वो बाहर जाते हैं तो एक करोड़ लोगों को, हिंदुस्तानियों को रोजगार मिलेगा, पचास परसेंट मुसलमानों को रोजगार मिलेगा। इसलिए उनको भेजना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और ममता बनर्जी अनेक राजनीतिक दलों को विषय नहीं है, कोई इशू नहीं है, इस प्रकार के इशू उठाकर वो अपना मुस्लिम तुष्टिकरण की भावना के साथ अपना मुस्लिम वोट पक्का करने की एक राजनीति कर रहे हैं। और देश का मुस्लिम समझ रहा है कि अगर ये बांग्लादेशी जाएंगे तो पचास परसेंट मुसलमानों को भी रोजगार मिलेगा उसके अंदर।
आप BJP में दलित नेता की हैसियत रखते हैं। भाजपा को लेकर मायावती हमेशा दलित विरोधी बताती हैं। कई और भी दलित नेता हैं जो भाजपा को हमेशा दलित विरोधी बताते हैं। क्या कहेंगे आप इस पर?
देखिए कि भारतीय जनता पार्टी शुरू से ही दलित हितैषी है। दलित एक देश की आज़ादी के बाद एक माहौल सा बनाया गया, क्योंकि उनको लगने लगा कि एक राजनीतिक दल पूरा ताकत से खड़ा हो रहा है और दलित और मुसलमान उनका वोट बैंक था। उनको अनपढ़ और गंवार रखकर, उनको भूखा रखकर उनको वोट बैंक की तरह इस्तेमाल करने का काम किया गया। अरे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जिनकी समाधि इन्होंने दिल्ली दिल्ली के अंदर संस्कार नहीं करने दिए, समाधि नहीं बनने दी, वो वो लोग कहते हैं हमें दलित विरोधी, दलित विरोधी वो हैं। और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के तो चुनाव अधिकारी दत्तोपंत ठेंगड़ी जी रहे हैं, जो संघ के प्रचारक रहे हैं उस समय रहे, क्योंकि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को पार्लियामेंट में भेजने का काम अगर अगर किसी को जाता है तो हमारे हमारे अपने सहयोग से जाता है। इन लोगों ने तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की, आप देखिए ना, आप क्या डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की समाधि है दिल्ली के अंदर? पूरे देश के अंदर कहीं है क्या? आज देश के प्रधानमंत्री ने खुद दादर के अंदर समुद्र के किनारे जहाँ उनका अंतिम संस्कार किया गया था, आज इंदू मिल को लेकर उनकी समाधि बनाने का काम हम कर रहे हैं। जो आपने आपको दलित हितैषी मायावती जी कहती हैं, बड़े बड़े बैग लेके घूमती हैं, बड़े बड़े कपड़े पहनती हैं और सैंडल बाहर से मंगा के पहनती हैं, उनसे पूछो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के जो कपड़े थे, जो छब्बीस हरीपुर रोड से बाहर निकाल कर फेंक दिए गए थे, वो कपड़े कहाँ हैं? आज उनको दीमक खा रही है चिंचोली के अंदर। हमारी सरकार आई है, हमारी सरकार ने वहाँ पर बड़ा संग्रहालय बनाकर और उसको बाकायदा सही तरीके से रखने का काम किया है। डॉक्टर भीमराव इंग्लैंड पढ़ने के लिए गए थे, उस बिल्डिंग को बेचने, उसके मालिक ने ऐलान कर दिया कि मैं इस बिल्डिंग को बेचना चाहता हूँ, इसके अंदर सबसे विश्व के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश हिंदुस्तान के संविधान के निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पढ़ के गए थे। क्यों नहीं खरीदा इन्होंने? इनकी सरकारें थी, लेकिन हमारी सरकार ये सबसे देश के प्रधानमंत्री ने कहा मेरे लिए देश के अंदर रहने वाला <clears throat> किसी समाज का, किसी जाति का है, किसी भी धर्म का है, महापुरुष महापुरुष है, डॉक्टर अंबेडकर का ये स्मारक, सम, ये स्मारक, ये बिल्डिंग हम खरीदेंगे और आज हमने उसको खरीदने का काम किया है। पंचतीर्थ, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के हम पंचतीर्थों का निर्माण किया। तीर्थ क्या होता है? मोदी जी ने कहा तीर्थ वो होता है जहाँ बिना बुलाए लोग जाते हैं। मैंने देखा है चौदह अप्रैल को लाखों लोग आता है, छः दिसंबर को लाखों लोग इकट्ठा होता है। ये डॉक्टर अंबेडकर के जन्म स्थल नहीं है, ये परि-, परिनिर्वाण स्थल नहीं है, ये तीर्थ स्थल है। उन्होंने तीर्थ स्थल का नाम देकर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को सम्मान दिया। और सबसे बड़ी बात, इस देश के इतिहास में, इस जन्मभूमि के, मातृभूमि के इतिहास के अंदर किसी व्यक्ति को याद किया जाता है, जन्मदिन पे याद किया जाता है या पुण्यतिथि पे याद किया जाता है। मैं देश के प्रधानमंत्री का धन्यवाद करना चाहता हूं जिन्होंने 26 नवंबर को संविधान दिवस घोषित किया और डॉक्टर अंबेडकर जी पहले इंसान है इस इस पृथ्वी पर जिनको तीन दिन याद किया जाएगा, एक जन्मदिन पर, एक पुण्यतिथि पर, एक संविधान दिवस के रूप में जो उन्होंने देश को दिया है। और हमें दलित विरोधी बताते हैं। दलित S C S T act किसने किसने वो कमजोर किया?
नहीं, अभी तो विपक्ष आप पर इसी बात पर हमलावर बना हुआ है कि आप आरक्षण हटा देंगे।
नहीं, कौन कहता है आरक्षण हटा देंगे?
रोज सब चिल्ला रहे हैं, चाहे वो राष्ट्रीय जनता दल के नेता तेजस्वी यादव हैं, चाहे मायावती हैं, सब लोग कह रहे हैं भाजपा तो आरक्षण ही खत्म कर देगी।
आप हमें बताइए, गुजरात में हम इतने सालों से 25 20 25 साल से सरकार चला रहे हैं, छत्तीसगढ़ में सरकार चला रहे हैं, मध्य प्रदेश में सरकार चला रहे हैं, अन्य राज्यों में हम सरकार चला रहे हैं, आरक्षण हमने हम खत्म कर रहे हैं। आरक्षण तो यही खत्म करते हैं, कुठारघात तो यही करते हैं। हम तो आरक्षण को बहाल करने के लिए क्या है, मोदी जी ने कहा है जब तक आरक्षण रहेगा, जब तक ये मुख्य धारा के अंदर नहीं आते और जब तक आरक्षण प्राप्त करने वाला कह नहीं कह देता कि आरक्षण की मुझे जरूरत नहीं है, तब आरक्षण खत्म होगा, वरना आरक्षण कोई खत्म नहीं कर सकता।
दलित एक्ट पर कह रहे हैं कि भाजपा दलित एक्ट के विरोध में रही और जब फंसती नजर आ रही है तो दलित एक्ट के समर्थन में आई है।
S C S T act की अगर आप पृष्ठभूमि में जाएंगे, देश की आज़ादी के बाद देश के कांग्रेस के शासनकाल के अंदर दलितों पर लगातार अत्याचार बढ़ता रहा। समस्त देश का दलित और जो उनके लीडरान कांग्रेस सरकार से कहते रहे कि आपको कोई एक्ट बनाना चाहिए, कोई कानून बनाना चाहिए। सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ उनासी तक बयालीस साल होते हैं, चालीस बयालीस साल के अंदर कांग्रेस ने कोई कानून नहीं बनाया और एक कानून बनाया उन्नीस सौ उनासी के अंदर S C S T act.
जी।
झुंझुना था, नहीं रुका का उससे अत्याचार नहीं रुका।
जी।
देश के सभी बुद्धिजीवियों ने कहा कि आपने क्या किया है, आप हमें झुंझुना पकड़ा पकड़ा रहे हैं। और उसके बाद उन्नीस सौ उनासी के बाद में आज हम देखें, आज पच्चीस साल बाद जब सब लोग ताही ताही मच गई, चारों तरफ अत्याचार बढ़ा था, 2015 के अंदर नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने उसको मजबूती प्रदान की। 20 क्लॉज थी इसके अंदर, एस सी एस टी के एक्ट के अंदर आप किसको सजा दे सकते थे, हमने 44 की उसके अंदर, 44, ताकि उसके बाल मुंडाने पर, घोड़ी पर चढ़ने पर, अन्य को छोटी छोटी घटनाएं जो दलितों को पीड़ित करती थी, दुखी करती थी, हमने सब उसके अंदर जोड़ने का काम किया। S C S T act हमने मजबूत किया था और उसके समय पूरे देश के दलितों ने, बुद्धिजीवियों ने, ज्ञानियों ने, सभी सांसदों ने डॉक्टर न आपने नरेंद्र मोदी जी का अभिनंदन किया था, धन्यवाद दिया था। और आज ठीक है, कोर्ट के अंदर कोई चला गया और कोर्ट में हर आदमी को अपनी बात रखने का हक है, उसने अधिकार है, उसने अपनी बात रखी।
अधिकार है।
लेकिन जब बात रखकर जब ये बात आई कि भाई S C S T act कमज़ोर करने की बात कर रहे हैं, हमने कहा था कोर्ट के अंदर हम जाएंगे और कोर्ट उसका डिसीजन हमारे पक्ष में करेगी, अगर नहीं भी करेगी तो हम अध्यादेश लेके आएंगे। अभी कोर्ट का डिसीजन नहीं आया है, लेकिन सरकार चार महीने, दो अप्रैल को कांड होता है ये, दो अप्रैल को, और आज हम अध्यादेश लेके आ रहे हैं उसके अंदर। और सरकार उस समय इसके विरोध में जनता नहीं थी, जनता हमको हम पे विश्वास था कि ये जो कह रहे करेंगे, लेकिन दो अप्रैल को बारह बजे तक शांतिपूर्ण आंदोलन चलता है और जब लगा लोगों को इस पर रोटियां सेकनी है, वो गुंडा तत्व कांग्रेस का और एक विरोधी दलों का गुंडा तत्व ने आकर देश में आग लगाने का काम किया। आज हम एक्ट लेकर आ रहे हैं, आज करें ना हम धन्यवाद। मैं बहुत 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 आपके मंच के माध्यम से धन्यवाद करना चाहूँ आदरणीय अमित शाह जी का, देश के हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का और देश के प्रधानमंत्री का, कि उन्होंने एस सी एस टी को पुनः बहाल किया।
नौकरियों पर प्रमोशन पर आरक्षण हमेशा सवाल खड़ा हो जाता है, कैसे मिलेगा, कब मिलेगा, क्या कहेंगे आप?
अब S C S T act पे एक बात और मैं ध्यान में आ गई, उसमें मैं आप, आपको बताना चाहूँगा। जब मायावती जी की उत्तर प्रदेश में सरकार थी, S C S T act के बारे में पता है वो क्या कहती थी?
जी।
वो कहती थी बिना प्रूफ के किसी की गिरफ्तारी नहीं करना, अत्याचारी ये नहीं कि किसी ने फ्री में किसी ने कंप्लेंट करा दी, किसी की गिरफ्तारी कर लो।
जी।
वो कहती नहीं, इन पे अन्याय नहीं होना चाहिए। उस समय तो उनको हाथी गणेश दिखाई दे रहे थे, उनको उसको तुष्टिकरण लग रहा था। और जहाँ तक प्रमोशन पे आरक्षण की बात है, इसकी जन्मदाता, इस कष्ट के जन्मदाता भी मायावती है।
इस मतलब क्वेश्चन को भी तैयार करने वाली ज़िम्मेदारी।
दो 2011 के अंदर आरक्षण को बनाए रखने के लिए एक प्रूफ वो देना पड़ता है कोर्ट के अंदर कि हमारे आरक्षण की संख्या जो हमें आरक्षण मिला हुआ पंद्रह परसेंट उससे ज़्यादा तो नहीं हुई है। ये नंबर सेकंड हमने देना पड़ता है उनकी आ, किसी प्रकार से आ, जो स्थिति है सुधरी है नहीं सुधरी सीधा कहना था सुधरी नहीं है जी इसलिए आरक्षण बढ़ा है। और संख्या तो मामलों में पंद्रह परसेंट से ज़्यादा वैकेंसियाँ कोई भर्ती नहीं है। तीसरा प्रतिभा में फर्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा, वो प्रतिभा की कोई बात ही नहीं थी। जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट होते हैं बाकी पे उसकी सी आर देखते हैं, सब कुछ देखते हैं, उसके बाद में करते हैं। ये जवाब समय पे दे दिया जाता तो प्रमोशन आरक्षण पे कोई कुटारघात नहीं होता। ये ये कहानी भी सारी जो कष्ट हुआ है ये मायावती के कारण हुआ है। और आज हमारी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर अच्छे तरीके से उसकी लड़ाई लड़कर कोर्ट को मजबूर किया और कोर्ट ने कहा है कि आरक्षण प्रमोशन में आरक्षण वैसे ही रहेगा जैसे पहले था, और जो अवनति जो मायावती के कारण नौकरियों से नीचे किए गए, पदों से नीचे किए गए, पुनः वो बहाल होंगे। ये मैं इसके लिए भी देश के प्रधानमंत्री का धन्यवाद करना चाहता हूँ।
न्यायपालिका पर लेकर विपक्ष हमला पर रहता है, संविधान बदल देंगे आप तो, भाजपा संविधान बदल देगी, क्या है आपकी इस पर राय?
नहीं देखिएगा, ये हम पे एक्चुअली क्या है, कांग्रेस के पास कोई मुद्दा नहीं है। कांग्रेस मुद्दों से पैदल है। देश के प्रधानमंत्री को वो कहीं भी नहीं घेर पा रहे, तो उनको लगता है कि ये दलित लोग हैं, जिस प्रकार से सत्तर साल से मैं बेवकूफ़ बना रहे थे, अब फिर पूरा उनको बेवकूफ़ बनाने का बात करें। संविधान कौन बदल सकता है? संविधान बदलने का काम तो इन्होंने किया है। डॉक्टर अंबेडकर ने जो प्रियम्बल लिखा था वो संविधान की आत्मा थी। सेकुलर डालकर संविधान की आत्मा को खत्म करने का, डॉक्टर अंबेडकर की सोच और विचारों को खत्म करने का काम इन्होंने किया है। सौ से ज़्यादा संशोधन ये कर चुके हैं, कांग्रेस सरकार के शासन में हुए हैं। तो संविधान बदल कौन रहा है? संविधान हम बदल रहे हैं, संविधान तो यही बदल रहे हैं, सारा कुछ ये बदल के गए हैं, उसकी आत्मा को खत्म किया है। हम कटिबद्ध हैं आज भी। मुझे अटल जी की वो बात याद आती है, जब वो प्रधानमंत्री बने थे तो सभी लोग मिलकर गए थे कि साहब क्या देश अब मनुस्मृति पे चलेगा? तो अटल जी ने कहा था मनुस्मृति पे नहीं, देश भीम स्मृति पे चलेगा, अर्थात संविधान पे चलेगा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के संविधान पे चलेगा। हमारी सरकार डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बनाए हुए संविधान पे कटिबद्ध है और कटिबद्ध रहेगी।
न्यायपालिका में दलित समाज का प्रतिनिधित्व कितना है, एक बड़ा सवाल है। सरकार इस पर क्या कर रही है अब तक?
देखो, ये सरकार जो है संवेदनशील सरकार है, कोई भी बात इसको समझ में आती है उस पर काम अपने आप ही करती है।
जी। जी।
ये पर्सन कोई राजनीतिक दल नहीं उठाते, क्योंकि उनको पता है कि भाई दलितों को कितना देना है कितना नहीं देना है। लेकिन हमने देखा सोशल मीडिया पे बहुत चलता है ये कि न्यायपालिका में राज अनुजाति वर्ग का प्रतिनिधित्व नहीं है। लेकिन अब की बार मैं धन्यवाद देना चाहूँगा रविशंकर प्रसाद जी का, जिन्होंने स्पेशल सभी को लिखकर प्रेस रिलीज निकाल कर कहा है कि अब की बार जो भी भर्ती होगी जिसमें S C S T O B C के लोगों की प्रतिनिधित्व रहना चाहिए। इसके लिए मैं रविशंकर प्रसाद जी का भी धन्यवाद करता हूँ और देश के प्रधानमंत्री का भी धन्यवाद करता हूँ।
अब जो सोशल मीडिया वायरल हो रहा था उस पर थोड़ा सख्त सरकार हुई है कि ऐसा बिल्कुल एकदम साफ सुथरी छवि होनी चाहिए कि दलितों को प्रतिनिधित्व मिल रहा है कि नहीं।
नहीं, बिल्कुल मिलेगा। सरकार, मैंने कहा संवेदनशील सरकार है। सरकार को करने के लिए, दलितों के हितों के करने के लिए किसी के आदेश की जरूरत नहीं है। उनको समझ में आता है हाँ ये भी होना चाहिए, ये भी होना चाहिए, ये भी होना चाहिए। जिस पीड़ा के साथ दलित आज तक जी रहा था, सोशल मीडिया में हम देखते थे, हम लोगों के बीच में जाते थे, वो ये कहता था हमारा प्रतिनिधित्व कहाँ है, कितने जज हैं हमारे, चीफ जस्टिस कितने हैं हमारे, ये कौन है हमारे, वहाँ कौन है, ये प्रश्न हमारे सामने करते थे लोग बाग। और जो उनको समझ में भी आया ठीक बात है, इसके अंदर होना चाहिए, तो उन्होंने स्वयं प्रेरणा से ये काम किया है कि आने वाले समय में इन अनुजाति वर्ग का भी प्रतिनिधित्व वहाँ पे बढ़ेगा।
साढ़े चार साल हो चुके हैं सरकार को, क्या जनहित के मुख्य मुख्य कार्य किए हैं जिनसे जाकर आप जनता में फिर वोट मांग सके?
बहुत बड़ी सूची है इसकी। सुबह बैठेंगे, शाम तक वर्णन कर रहे, रात तक वर्णन करेंगे, नहीं हो पाएगा। एक गरीब आदमी को क्या क्या चाहिए, सबका विकास सबका साथ में, क्या क्या चाहिए उसको जीवन से पैदा होने लेके उसके अंतिम संस्कार तक, हर चीज़ के अंदर सरकार ने उसके जीवन के अंदर खुशहाली के लिए क्या क्या किया था, सबके अंदर बढ़ चढ़ कर काम किया है। आप सड़कों का निर्माण ले लें, आप रोजगार की तरफ देख लें, हमें पूछते हैं लोग, आपने दो करोड़ रोजगार की बात की थी, अरे सड़कें तुम बनाते थे दो तीन किलोमीटर, हम बना रहे हैं सवा सौ किलोमीटर, क्या कौन बना रहा है उसको? क्या सड़क से छत से आ रही है क्या, वो आसमान से आ रही है? आदमी ही कहीं ना कहीं लगा होगा उसके अंदर। हमने पाँच लाख के पाँच लाख का लोन दिया, दस लाख का लोन दिया, पचास हज़ार का लोन दिया, कहाँ गया वो लोन? करोड़ों रुपया लोन दिया है, आज की रोजगार कर रहा होगा, एक आदमी ने कोई दुकान खोली है तो दो चार को नौकरी दे रहा होगा। हमने चार सौ करोड़ रुपया खुद बड़े बड़े देश के प्रधानमंत्री ने कहा कि मैं आने वाले समय में दलितों को नौकरी मांगने वाला नहीं, नौकरी देने वाला बनाना चाहता हूँ। बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्टों को बिना गारंटी के लोन देना और उनको इंडस्ट्रीज लगी, इसमें उन्होंने सौ सौ पचास पचास हज़ार हज़ार लोगों को रोजगार दिया है। मुद्दे हम पे अनेक है, कहने के लिए क्या भी, जैसे मैंने आपको जनधन योजना बताई है, बीमा योजना बताई है, गैस का बताया है, बहुत काम ऐसे काम हैं जो गरीबों के घर तक, और हमने राजनीति नहीं की है, हमने इसमें एक एक काम देखेगा।
जी।
हमने जी देश को जीएसटी दिया है, जीएसटी पे कांग्रेस कहती है हम लेके आए थे।
नहीं, जीएसटी तो गब्बर सिंह टैक्स है, आप जीएसटी से जनता का कहाँ फायदा कर पाएंगे?
मैं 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 कह रहा हूं ना जी, कांग्रेस कहती है जीएसटी हम लेके आए, और जो अंदर बैठते हैं उसमें कोई प्रॉब्लम होती है, चर्चा करते हैं, चर्चा में कहते हैं हाँ ये ठीक है, ये ठीक है, सब कुछ ठीक करते हैं।
जी।
बाहर आके गब्बर सिंह टैक्स बताते हैं वो लोग, राजनीति कर रहे हैं उसमें। अरे आज देखो ना बॉर्डरों पे कहीं भीड़ देखी है आपने? एक टैक्स है, कई नाइन्टी परसेंट आइटमें ऐसी हैं जिन पे टैक्स कम हुआ है, लेकिन एक राजनीति चल निकली है आजकल, झूठ बोलो और भाग जाओ, झूठ बोलो और भाग जाओ। अब देखो राहुल गांधी जी पार्लियामेंट में क्या क्या बोलते हैं, कोई कल्पना कर सकता है? एक राजनीतिक दल का राष्ट्रीय अध्यक्ष है भाई, तथ्य लेके आओ ना, तथ्य लेके पेश पेश करो। हर जगह इनको मानहानि सी होती है, इनकी बेइज्जती सी होती है, बाद में इनको परिवर्तन करना पड़ता है। राफेल पे भी ये जवाब नहीं दे पा रहे, राफेल पे बोल के और चले जाते हैं राफेल पर। आज आसाम की समस्या भी यही हो रही है, अनेकों अनेक समस्याएं जिसके हम निदान पर पड़े हैं। आज देश के प्रधानमंत्री, आप देखो तिरंगा झंडा कश्मीर के अंदर, आपको ध्यान है राम मनोहर लोहिया जी एक झंडा फहराने के लिए गए थे, यहाँ से पाँच लोग लाख लोग गए थे, वहाँ पे पाँच जने पहुँच पाए थे लाल चौक के ऊपर, और पाँच हज़ार पुलिस के उसके अंदर। आज जम्मू कश्मीर में कहीं भी झंडा फहरा लो, ये देश के प्रधानमंत्री का गौरव है कि जम्मू कश्मीर में झंडा फहरा लो। आज आतंकवादी कोई घटना घटी है, कोई देश के प्रधानमंत्री के शासनकाल के अंदर उसके किसी मंत्री पे एक रुपये का आप आरोप लगा सकते हैं? किस प्रकार का? हमने भ्रष्टाचार मुक्त शासन दिया है, हमने हमने गरीबों के हितों की योजना बनाई है, हमने गरीबों को अपने पैरों पे खड़ा कर कर स्वावलंबी बनाकर बराबर खड़े करने का काम किया है। लेकिन कांग्रेस ने जितनी खाइयाँ खोद के गई यहाँ से गई है और जैसा वो देश चाहती है उस देश से निकालने के लिए मुझे लगता है देश की जनता ने 2019 में भी नरेंद्र मोदी जी को पुनः आने का आमंत्रण दिया है और नरेंद्र मोदी 2019 में पुनः आएंगे और देश नवनिर्माण की ओर और आगे अग्रसर होगा।
दिल्ली से राजनीति की आपने शुरुआत की। दिल्ली सरकार रोज आरोप लगाती है कि एलजी के माध्यम से BJP हमें प्रताड़ित करती है।
देखेगा ये इनको दुर्घटनावश शासन में आए हैं ये लोग, इनको ये नहीं मालूम शासन चलाने के लिए संविधान भी है। संविधान सब चीज़ों को मर्यादाओं में रखता है। वो मुख्यमंत्री है, हम नमस्कार करते हैं क्योंकि संविधान ने मुख्यमंत्री बनाया है। कोई मंत्री है, हम नमस्कार करते हैं जो उनको सुविधा मिल रही है, लेकिन वो अपनी बात पे कहाँ अड़ गए। उन्होंने कहा एक रुपये का लाभ नहीं लूँगा, कोठी नहीं लूँगा, कोठी ले रहे हैं, बड़ी गाड़ियाँ ले रहे हैं, सारी सुविधाएं वो ले रहे हैं। लेकिन गवर्नर जो बनाया, देश के डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान दिया और संविधान के तहत गवर्नर एक प्रथा है, एक सिस्टम है। उससे पहले शीला दीक्षित भी रही है, हमारी सरकार केंद्र में भी रही है उस समय, अटल जी की सरकार रही है, शीला दीक्षित मुख्यमंत्री ही है। शीला दीक्षित कहती है मुझे कोई परेशानी नहीं हुई, इनको परेशानी क्यों होती है? क्योंकि झूठ बोलो राजनीति करो वाली परंपरा से अभी ये निकले नहीं है अभी, क्योंकि इनको मिल गया, फ्री से में मिल गया, जनता को बेवकूफ़ बना लिया इन्होंने। अब इनको ये लग रहा है कि हम तो राजा हो गए। इनको भी जनता के बीच में जाने का मौका मिलेगा, जिस प्रकार से पंजाब में इनको मिल रहा है और अन्य प्रांतों में मिल रहा है, इनको अकल समझ में आ जाएगी अपने आप ही।
आज के मेहमान थे हमारे BJP के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष दुष्यंत गौतम जी। इन्होंने अपनी बात पूरी शिद्दत से रखी।
मिलते हैं नए मेहमान के साथ फिर नए प्रोग्राम में। नमस्कार।